दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं अंगूठे की ligament injury के बारे में। भारतीय सब कॉन्टिनेंट में क्रिकेट एक बहुत ही कॉमन स्पोर्ट है और क्रिकेट की बॉल के कारण हमको अंगूठे की ligament injury काफ़ी कॉमन देखने को मिलती है। नॉर्मली जब इस तरह से बॉल उछाली जाती है और जब कैच किया जाता है तो बॉल का जो लोड होता है वो अंगूठे के ऊपर आता है, जिसके कारण से अंगूठे का ligament फट सकता है। तो हमारे यहाँ पे क्रिकेट बॉलर्स में, क्रिकेट फील्डर्स में बॉल कैच करने के कारण जो injury बहुत आम तौर पे देखी जाती है वो जो है जो है अंगूठे में, हाथ के अंगूठे की ligament injury होती है। अगर हम हिस्टोरिकली बात करें तो ये जो डिजीज़ है इसको Gamekeepers Thumb भी कहा जाता है, इसको skiers Thumb भी कहा जाता है। जो गेम कीपर था वो पुराने ज़माने में जो कसाई होते थे और वो जो हाथ को यूज़ करते थे और लंबे टाइम तक गलत पोजीशन में यूज़ करने के कारण जो हाथ का अंगूठे का ligament खिंच जाता था उसको Gamekeepers Thumb बोलते थे। और वेस्टर्न कंट्रीज़ में स्कीइंग एक बहुत कॉमन स्पोर्ट है और स्कीइंग के दौरान भी जो अंगूठे का ligament है वो काफ़ी आम तौर पे टूट जाता है, जिसको skiers Thumb बोलते हैं और ये एक एक्यूट या एकदम से होने वाली injury होती है। अब ये क्या होता है तो देखिए, अंगूठे के अंदर की तरफ अगर हम बात करें, इस जगह पे एक ligament होता है जिसको अल्नर कोलेटरल ligament भी बोलते हैं। ये ligament अंगूठे का जो मूवमेंट है उसको स्मूथ करता है और अंगूठे में आने वाली लचक को रोकता है। अगर ये ligament टूट जाता है तो आपके अंगूठे में लचक आ जाएगी, अंगूठे में दर्द रहेगा, अंदर की तरफ सूजन रहेगी और आपकी जो पिंच है, मतलब आप जो है कोई चीज़ पकड़ने की अगर कोशिश करते हैं तो सही से पकड़ नहीं पाएंगे। तो ligament injury अगर अंगूठे की आपको है तो पिचासी प्रतिशत चांस है कि आपको इस तरह की अल्नर कोलेटरल ligament की injury रहेगी। अब ये injury कई तरह की हो सकती है। ये injury एक बोन अवल्जन मतलब बोन के फ्रैक्चर के साथ हो सकती है, ये injury पार्शियल हो सकती है, ये injury टोटल हो सकती है, मतलब पूरा ligament उखड़ गया या आधा ligament उखड़ गया। और एक जो सबसे जो खराब injury होती है उसको हमारी भाषा में स्टेनर्स लीजन बोलते हैं। अब स्टेनर्स लीजन क्या होता है, इसमें एक जो आपका जो ligament है वो ligament अपनी जगह से उखड़ जाता है और एक adductor pollicis नाम का मसल होता है, उसका एक aponeurosis होता है, तो वो उसके बीच में फंस जाता है, जिसके कारण जो ligament अपनी जगह से उखड़ जाता है वो वापस अपनी जगह पे नहीं आ पाता है। इसलिए अगर स्टेनर लीजन है तो कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट से आपकी जो तकलीफ है वो ठीक नहीं होगी। इसका मतलब ये है कि जो ligament फट गया है वो अपनी जगह पे पहुंच ही नहीं पाएगा, इसलिए उसकी हीलिंग नहीं होगी। तो अगर आपको स्टेनर्स लीजन है, अगर आपको total complete tear of ulnar collateral ligament आ रहा है, जिसको इस Gamekeepers Thumb या स्कायर Thumb भी बोलते हैं, तो आइडियली इसका जो सबसे बेहतरीन इलाज है वो एक ligament surgery है।
अंगूठे की ligament सर्जरी करके ये प्रॉब्लम परमानेंटली ठीक की जा सकती है और इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आते हैं। 90 परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट तक अच्छे रिजल्ट्स हमको इस सर्जरी में मिलते हैं। इस सर्जरी में हम एक छोटे से एंकर के माध्यम से फटे हुए ligament को अपनी जगह पे वापस अटैच कर देते हैं। इसको मिनी एंकर या माइक्रो एंकर भी कहा जाता है। और जैसा मैंने आपको कहा है कि जो एडक्टर जो adductor aponeurosis होता है, जो ligament को अपनी जगह पे पहुंचने नहीं देता, उसको भी हम काट के रिलीज कर देते हैं ताकि जो ligament है वो अपनी जगह पे वापस आ पाए। अगर हम अल्नर कोलेटरल ligament की बात करें तो ये दो स्ट्रक्चर से मिलकर बना होता है, एक पी अल्नर कोलेटरल ligament मतलब अल्नर कोलेटरल ligament प्रॉपर और एक accessory ulnar collateral ligament. जो प्रॉपर अल्नर कोलेटरल ligament होता है वो जब अंगूठा थोड़ा सा बेंड होता है वहां पे स्टेबिलिटी देता है, और नीचे की तरफ का जो ligament होता है उसको accessory ulnar collateral ligament बोलते हैं, और ये जब अंगूठा पूरा सीधा होता है तब उसको स्टेबिलिटी प्रदान करता है। तो कई बार different different grades of injury के अनुसार डिफरेंट डिफरेंट ligament का जो पार्ट है वो टूट सकता है, परंतु महत्वपूर्ण चीज जानने की यह है कि अगर ये ligament पूरा फट गया है और आपको अगर steners लीजन है तो इसमें सर्जरी आवश्यक है। अब कई मरीज हमसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब कैसे पता पड़ेगा कि steners लीजन है, आप कैसे कंफर्म कर सकते हो कि सर्जरी की आवश्यकता है? तो इसका जो डायग्नोस्टिक मॉडलिटी जो एकदम एक्यूरेट है वो है एमआरआई स्कैन। नॉर्मली हम इनिशियली एक्सरे करवाते हैं। एक्सरे में अगर आपको बोन फ्रेगमेंट दिख जाता है तो अच्छी बात है, नहीं दिखता है तो हम थोड़ा स्ट्रेस एक्सरे करा सकते हैं, मतलब हाथ को थोड़ा, अंगूठे को थोड़ा बाहर की तरफ खींच के भी हम एक्सरे करा सकते हैं। परंतु अगर हमको बेस्ट डायग्नोसिस चाहिए तो आइडियली एमआरआई स्कैन जो है वो बहुत अच्छा हमको डायग्नोसिस दे सकता है। और ख़ास तौर पे अगर आपको सही डायग्नोसिस चाहिए तो आप थ्री टेस्ला एमआरआई भी करवा सकते हैं, जिससे काफ़ी एक्यूरेट डायग्नोसिस आपको मिल सकता है। डेडिकेटेड हैंड कॉइल के साथ अगर आप थ्री टेस्ला एमआरआई करा रहे हैं तो जो है इसकी एमआरआई की जो सेंसिटिविटी, मतलब जो चीज़ पकड़ने की क्षमता है, इंजरी पकड़ने की क्षमता है, वो काफ़ी बढ़ जाती है। तो जैसे मैंने आपको बताया है, सर्जरी कब करनी होती है, अगर आपका ligament injury कंप्लीट हो, आपको steners लीजन आ रहा है, आपका जो अंगूठा है वो दूसरे हाथ की तुलना में 15 डिग्री ज़्यादा खुल रहा है, और अगर उसको ओवरऑल उसमें 35, 30 टू 35 डिग्रीज की अगर आपकी ओपनिंग आ रही है तो ऐसे केसेस में आपको जो है उस इस जो ligament के लिए ligament सर्जरी करवानी चाहिए। अब ये जो सर्जरी होती है ये एक डेडिकेटेड सर्जरी होती है, इसको एक डेडिकेटेड स्पोर्ट्स मेडिसिन स्पेशलिस्ट या डेडिकेटेड ligament सर्जन के पास ही कराएं, क्योंकि ये सर्जरी जो है एक बहुत ही टेक्निकली डिमांडिंग सर्जरी होती है। हम आमतौर पे इस सर्जरी को लूप के अंदर करते हैं। लूप्स का मतलब होता है कि स्पेसिफिक माइक्रोस्कोप यूज़ करते हैं, क्योंकि छोटे-छोटे महीन ligament होते हैं, तो इस, इस सर्जरी को हम लूप्स के अंडर में करते हैं और इससे इसमें हम स्पेसिफिक जो लिगामेंट्स को होल्ड करने वाले सूचर एंकर्स होते हैं उनका प्रयोग करते हैं। अगर आप लोगों को देखना है कि ये सर्जरी हम किस तरह से करते हैं तो इसका एक डेडिकेटेड वीडियो हमने यूट्यूब पे अपलोड कर रखा है, जिसमें हमने सर्जरी को सारी स्टेप्स के साथ भी एक्सप्लेन किया है। वो जो है सर्जिकल वीडियो आप डेफिनेटली देख सकते हैं। अगर आपको अंगूठे में ligament injury के संदर्भ में और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमको कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं। अगर आपको इसके विषय में हमारे साथ ऑनलाइन कंसल्टेशन करना है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करके ऑनलाइन कंसल्टेशन डेफिनेटली ले सकते हैं। धन्यवाद।